आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रवा स्नैक्स vada ki recipe. ये वड़े बहुत जल्दी बनकर तैयार होते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रियंका। एक बार फिर से Kalpana kitchen magic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर चलिए वड़ों को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस पर रखेंगे एक पैन और जैसे ही हमारा पैन गर्म हो जाएगा हम इसमें 1 cup पानी ऐड कर देंगे। पानी के डालते ही हम इसमें 1 चम्मच नमक और 1 चम्मच ऑयल को ऐड कर देंगे और पानी को एक बॉईल आने तक पका लेंगे। पानी में एक बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें सूजी ऐड करेंगे और अब हम इसे स्पैचुला या चम्मच की सहायता से लगातार चलाते हुए मिलाते रहेंगे। सूजी को मिलाते टाइम हम अपनी गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। सूजी को अच्छे तरीके से मिलाने के बाद हम इसे 2 मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। 2 मिनट के बाद हम अपने पैन का ढक्कन हटाएंगे और अपनी सूजी के मिक्सचर को अच्छे तरीके से चला देंगे। अच्छे से मिलाने के बाद मिक्सचर हमारा बनकर तैयार है। अब हम अपनी गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सूजी को ठंडा होने के बाद हम इसे एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा धनिया पत्ती, बारीक कटी हरी मिर्चें और 7 से 8 करी पत्ता, 1 टेबल स्पून Black pepper powder और आधा लेमन जूस। इन सभी सामानों को डालकर हम इसे अच्छे तरीके से मिला देंगे और जैसे ही सभी सामान अच्छे से मिल जाएंगे तो हमारा मिक्सचर डो की कंडीशन में आ जाएगा। मिक्सचर हमारा एकदम परफेक्ट डो की कंडीशन में आ चुका है। अब हम इससे लोइयां तोड़ लेंगे। अब हम अपनी लोइयों से एक लोई उठाएंगे और उसे हाथों से गोल गोल घुमाएंगे और अब हम इसे हथेलियों से दबाते हुए उंगली की सहायता से इसका वड़ा बनाकर तैयार करेंगे और इस प्रकार हमारा वड़ा बनकर तैयार है। और सेम इसी तरीके से हम अपने सभी वड़ों को बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरीके से हमारे सभी वड़े बनकर तैयार हैं। मैंने पहले से ही गैस पर ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल हमारा तेज गर्म हो चुका है। अब हम ऑयल में अपने वड़ों को छोड़ देंगे। वड़ों को तेल में छोड़ने के बाद हम अपनी गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और जैसे ही हमारे वड़े एक साइड से सिक जाएंगे हम इन्हें दूसरी साइड से पलटकर सेक लेंगे। और अब हम अपने वड़ों को दोनों साइड से अलटते पलटते हुए तब तक सेकेंगे जब तक ये क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। वड़े हमारे दोनों साइड से अच्छे तरीके से सिक चुके हैं और इनका कलर भी गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम अपनी गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और वड़ों को सर्व के लिए प्लेट में रखेंगे। इन रवा स्नैक्स को बनाकर आप मीठी चटनी या ग्रीन चटनी के साथ खाएंगे तो इनका स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और बनाने में तो ये बहुत ज़्यादा आसान है ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक व शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।